हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Standup Classes में। तो कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज का जो ये वीडियो है ये स्पेशली Navy MR candidates के लिए है। मतलब कि आ, कुछ ऐसे न्यू कमर होते हैं Navy MR में जो पहली बार फॉर्म डाल रहे होते हैं और उनको पूरी जानकारी नहीं होती है कि Navy MR क्या है, कैसे है और कौन-कौन सी जो है इसमें पोस्ट अवेलेबल हैं। तो यहाँ पे पूरी डिटेल में जो है Navy MR की आज हम लोग जानकारी लेंगे कि Navy MR में फॉर्म कौन से लोग डाल सकते हैं, Navy MR में जो है पोस्ट कौन-कौन से हैं, क्या-क्या काम करना पड़ता है। तो आज के इस वीडियो को स्पेशली हम लोग तीन पार्ट में डिवाइड करेंगे। जो सबसे पहला पार्ट होगा वो ये होगा कि Navy MR दरअसल में किस प्रकार की वैकेंसी है, इसमें किस प्रकार के पोस्ट होते हैं और प्रत्येक पोस्ट में जो है क्या काम करना पड़ता है। दूसरा जो आपका टॉपिक होगा उस पर हम लोग बात करेंगे दूसरे पार्ट में कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है, मतलब कि यदि आप इसमें फॉर्म भरना चाहते हैं या फिर Navy MR ज्वाइन करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, क्या-क्या एलिजिबिलिटी एजुकेशन में या फिर फिजिकल में या फिर मेडिकल में क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए ताकि आप Navy MR ज्वाइन कर सकें। और जो तीसरा पार्ट होगा वो हमारे Navy MR के सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर के होगा, ठीक है। तो जो तीसरा पार्ट है उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि Navy MR जो है किस प्रकार का जॉब है। तो स्पेशली Navy MR में तीन पोस्ट होते हैं, आपको भी पता होगा। सबसे पहला पोस्ट है आपका शेफ का, दूसरा स्टीवर्ड का और तीसरा जो आपका पोस्ट है वो हाइजीनिस्ट का है, ठीक है। और इसे भर कौन से, मतलब कि Navy MR में फॉर्म कौन से लोग डाल सकते हैं, तो कोई भी कैंडिडेट जो 33% से एबव जो है मार्क्स पाया हो हाई स्कूल में, यानी सिर्फ हाई स्कूल में पास हो, वो हर एक जो है कैंडिडेट यहाँ पे Navy MR में फॉर्म डाल सकता है। और फॉर्म डालने के बाद सबका एडमिट कार्ड आएगा और सबको जो है एग्जाम देने का मौका मिलेगा। तो अब हम लोग बात कर लेते हैं कि जो तीन पोस्ट मैं आप सभी को बताया हूं वो तीन पोस्ट में काम कौन-कौन से करने होते हैं। तो सबसे पहला Navy MR को हम लोग बोलते हैं मैट्रिक रिक्रूट, ठीक है। नेवी मैट्रिक रिक्रूट, मैट्रिक मतलब हाई स्कूल पे जो रिक्रूटमेंट होती है नेवी के लिए उसे ही बोलते हैं मैट्रिक रिक्रूट। तो इसमें जो सबसे पहला पोस्ट होता है वो होता है शेफ का। शेफ का जो सबसे पहला काम होता है वो होता है कुकिंग का, ठीक है। शेफ स्पेशली कुकिंग के लिए ही होते हैं। तो आपको क्या होता है कि शिप वगैरह में जब आप जाते हैं नेवी में तो वहां पे आपको कुकिंग का काम दिया जाता है। कुकिंग के काम के साथ साथ जो है वेज नॉन वेज दोनों काम आपको दिए जाते हैं और राशंस के जो है पूरे डिटेल आपको जो है अकाउंटिंग संभालनी पड़ती है उसमें, ठीक है। मतलब कितने राशन आए, कितना यूज हुआ, कितना बचा है, वो सारे अकाउंटिंग देखने पड़ते हैं। प्लस जो है शेफ का काम करना पड़ता है, खाना पकाना पड़ता है वहाँ पे सभी के लिए। और साथ में जो है इमरजेंसी के दौरान, ठीक है, मतलब ट्रेनिंग के दौरान सारी चीज़ें बताई जाती हैं, तो इमरजेंसी के दौरान जो है आपको अन्य काम के लिए भी यूज किया जाता है, ठीक है। तो ये तो हमारा सबसे पहला पॉइंट क्लियर हो गया।
कि सेफ का क्या काम होता है, यानी जो कुक होते हैं आपके, उनका क्या काम होता है जो है नेवी में, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे जो है पोस्ट को लेकर के, जो हमारा दूसरा पोस्ट है वो है स्टेवार्ड का, ठीक है। तो स्टेवार्ड का काम क्या होता है, स्टेवार्ड एक प्रकार का काम करते हैं जो सर्विंग का, सर्विंग का मतलब जो खाना सर्व करें, ड्रिंक सर्व करें, ऐसे लोगों को जो है स्टेवार्ड वाला काम दिया जाता है। तो जैसे मान लीजिए कि कुक का काम होता है खाना बनाना, शेफ का काम होता है जो है खाना बनाना, और स्टेवार्ड का काम होता है उस भोजन को या फिर उस ड्रिंक को जो है पूरे जो है शिप पे सर्व करना, जितने भी लोग हैं उनको जो है भोजन कराना, ड्रिंक्स देना, ये सारे काम जो है उनको दिए जाते हैं स्टेवार्ड वालों को, ठीक है। साथ में यहाँ पे एक चीज़ और इंक्लूडेड होता है कि इमरजेंसी के दौरान जो है अन्य काम के लिए भी जो है उन्हें यूज किया जाता है, हर प्रकार की ट्रेनिंग दी जाती है। अब बात कर लेते हैं जो हमारा तीसरा पोस्ट है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ठीक है। तीसरा पोस्ट है हाइजीनिस्ट का। तो जो आपका हाइजीनिस्ट पोस्ट है, इसमें जो है ये सबसे बेकार पोस्ट है, तीन पोस्टों में से सबसे बेकार पोस्ट यही है। इसमें साफ सफाई का जो है काम दिया जाता है। साफ सफाई का काम मतलब ये हो गया कि नाव पे जो है हर प्रकार की साफ सफाई की जाती है, ठीक है, कराई जाती है। और जो सबसे जो है गलत काम इसमें कराया जाता है वो वॉशरूम्स वगैरह भी साफ कराए जाते हैं। हाइजीनिस्ट में जिनकी भी जो है नौकरी लगती है इस पोस्ट में, उन लोगों के जो है वॉशरूम्स वगैरह भी साफ कराए जाते हैं। और साथ में जैसा कि मैंने बताया कि स्टेवार्ड वालों को या फिर सेफ वालों को जिस प्रकार इमरजेंसी के दौरान अदर काम के लिए भी यूज किया जाता है, ठीक उसी प्रकार जो है हाइजीनिस्ट को भी जो है इमरजेंसी के दौरान और सारे भी काम दिए जाते हैं, ठीक है। अब जो है बात कर लेते हैं यहाँ पे जो है कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या है। यदि आप इसे ज्वाइन करना चाहते हैं तो कौन से स्ट्रीम से आप जो है हाई स्कूल किए हैं तो इसमें फॉर्म डाल सकते हैं, कितनी परसेंटेज चाहिए आपके लिए। तो इसमें कोई भी परसेंटेज रिक्वायर्ड नहीं है। यदि आप सिर्फ जो है टेंथ में पास आउट हैं तो आप आसानी से इसमें फॉर्म डाल सकते हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ की जो है एलिजिबिलिटी यहाँ पे होती है, एलिजिबिलिटी होती है डेट ऑफ बर्थ की, यानी जो है कितने एज से कितने एज तक लोग इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। तो जिनकी भी उम्र, पहले उम्र इसमें रिक्वायर्ड थी 16 से लेकर के 21 साल, लेकिन जो है पिछले साल ये घटा दिया गया, अब ये कर दिया गया है आपका 17 से लेकर के जो है 20 साल तक। तो जिनका भी डेट ऑफ बर्थ जो है 17 से लेकर के 20 साल के अंदर है जिनका भी जन्म, ठीक है, वो आसानी से जो है इस पोस्ट पे, यानी तीनों पोस्ट पे NavyMR में जो है ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं ज्वाइनिंग किस हिसाब से होती है। तो ये पूरा प्रोसेस तो मैंने आपको बताया कि जो है जब सेकंड वीडियो में लेकर के आऊँगा सिलेक्शन प्रोसेस, उसमें बताऊंगा। तो अब बात कर लेते हैं जो है कि यदि आप पूछेंगे कि सर सबसे बेस्ट पोस्ट कौन सा होता है, मतलब कि फर्स्ट प्रायोरिटी अगर दी जाए तो इन तीनों पोस्ट में से, यानी सेफ, स्टीवर्ड और हाइजीनिस्ट, तीनों में से प्रायोरिटी किसे सबसे पहले दी जाती है। तो इसमें जो सबसे पहला पोस्ट होता है प्रायोरिटी वाला, वो होता है सेफ का, ठीक है, वो थोड़ा सुपीरियर होता है। उसके बाद आता है स्टीवर्ड और उसके बाद जो है सबसे निचला आता है आपका हाइजीनिस्ट का। तो मैं यही सुझाव दूंगा, उसमें जब आप फॉर्म डालते हैं तो तीनों उसमें पूछता है कि आप किस किस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो जिनको सेफ के लिए अप्लाई करना होता है वो सेफ के लिए अप्लाई करते हैं, जिनको हाइजीनिस्ट के लिए अप्लाई करना होता है वो हाइजीनिस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, और जिनको जो है स्टेवार्ड के लिए अप्लाई करना होता है वो स्टेवार्ड के लिए अप्लाई करते हैं। या फिर आप जो है कुक यानी जो है सेफ या फिर स्टेवार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं, हाइजीनिस्ट छोड़ दीजिए, या फिर जो तीनों में इंटरेस्टेड होते हैं वो तीनों में अप्लाई कर लेते हैं। लेकिन इसमें जो सबसे जो है निचले स्तर का यानी जो थर्ड लेवल की जो पोस्ट होती है वो आपकी हाइजीनिस्ट की होती है, ठीक है। तो मैं यही सुझाव दूंगा आपको कि आप यदि फॉर्म भर रहे हैं तो उसमें हाइजीनिस्ट ना सिलेक्ट करें। अब ये पोस्ट कैसे दिया जाता है, आप पूछेंगे कि सर ये पोस्ट कैसे दिया जाता है, ठीक है, मतलब कि आ, किस हिसाब से कितने मार्क्स होने चाहिए। तो सबसे पहला, जैसा कि मैंने कहा कि सबसे पहला प्रायोरिटी किसे दिया जाता है, सेफ को दिया जाता है। तो आपके मार्क्स के अकॉर्डिंग जो है आपको जो है वो पोस्ट दिया जाएगा। मतलब कि सपोज that मान लीजिए टॉप टेन में जो लड़के होंगे मार्क्स के अकॉर्डिंग पूरे स्टेट से मिला करके, मैं एक स्टेट की बात नहीं कर रहा हूँ, ओवर जितने भी 27, 28, 29 जितने भी स्टेट हैं, ठीक है, ओवरऑल पूरे स्टेट की मैं बात कर रहा हूँ। मतलब टॉप टेन में जो रहेंगे मार्क्स के अकॉर्डिंग 50 में आउट ऑफ 50 जितना रहेगा वो सबसे पहले सेफ में जाएंगे, फिर उसके बाद उससे कम वाले स्टेवार्ड में, फिर उसके अकॉर्डिंग जितनी मतलब हर जो है तीनों का अलग अलग जो है सीट होता है कि किस में कितना रखना है, स्टेवार्ड में कितना रखना है, कुक में कितना रखना है और हाइजीनिस्ट में कितना रखना है, ठीक है। तो इसीलिए मैं आपसे बार बार कहता हूं कि प्लीज़ आप लोग कभी भी जो है अपने स्टेट का कट ऑफ देख करके तैयारी मत कीजिए एग्जाम की। ये एक बार नहीं, मैं आपसे दस बार हाथ जोड़ चुका हूं कि प्लीज़ जब भी आप तैयारी कर रहे हैं अपने स्टेट की कट ऑफ मत देखिए कि मेरे स्टेट की कट ऑफ क्या है या फिर मैं कितने मार्क्स लाऊंगा तो मैं NavyMR क्वालिफाई कर जाऊंगा। यदि आपको NavyMR में अच्छा पोस्ट चाहिए, जैसे कि सेफ हो गया या फिर स्टेवार्ड हो गया, तो आपको मेहनत करनी पड़ेगी, आपको एक टारगेट बनाना पड़ेगा कि मुझे 10, 20, 30 मार्क्स नहीं लाने हैं, बल्कि यदि मैं 50 के लिए लड़ाई कर रहा हूं तो पूरा 50 में 50 लेके आना है। तो यदि आप 50 के 50, 50 में 50 के लिए लड़ाई करेंगे, प्रयास करेंगे, तो 50 नहीं आएगा, फिर भी आप 45 प्लस तो जरूर गेन करेंगे। सो आज की वीडियो में बस यही बताना था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो है ताकि आपके फ्रेंड्स भी देख सकें। और चैनल पे नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं इसके सेकंड पार्ट में, पूरा सिलेक्शन प्रोसेस जानेंगे कि NavyMR में जो है रिटन एग्जाम से लेकर के, यानी जो ऑनलाइन एग्जाम होता है उससे लेकर के लास्ट तक, यानी जो है आईएनएस छिलका ट्रेनिंग तक का जो है पूरा प्रोसेस क्या होता है और क्या-क्या इस बार बदलाव हुए हैं। चलिए फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।